नमस्कार दोस्तों, आपका फिर एक बार स्वागत है हमारे इस अगले UNboxed वीडियो पर, जो कि है Tango wireless T G one one five का UNboxed वीडियो। इसके बॉक्स पर उसकी एम आर पी तो नहीं लिखी हुई है, बट जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ की दुकानदार ने इस पर नाइन फिफ्टी लिखा हुआ है। और इसके अगर फीचर्स देखें हम तो पहले इसको अनबॉक्स करते हैं, फिर इसको फीचर्स देखते हैं। तो बहुत सिंपल सा डिवाइस है, इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ एक सिंगल पीस जो हेडफोन्स है, बस उतना ही डिवाइस है। इसमें आप कोई भी माइक्रो यूएसबी चार्जर यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, सिर्फ सिंपल माइक्रो यूएसबी चार्जर यहाँ यूज़ कर सकते हैं। इसमें तीन बटन हैं, वॉल्यूम अप डाउन और कॉल डिस्कनेक्ट या कनेक्ट। ये आप प्ले पॉज के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। आ, इसका खाली मैं एक ही कहूँगा कि इसका जो प्लस बटन है वो ऊपर रहना चाहिए था नीचे, क्योंकि जब आप गले पे पहनते हो ये माइनस बटन ऊपर की तरफ आता है, तो वो खाली थोड़ा इंट्यूटिवली लगता है कि प्लस बटन अगर शायद ऊपर होता तो ज़्यादा बेटर होता। तो ये एक ही चीज़ है मैं जो कहूँगा इसका नेगेटिव है। दूसरी साइड पे कुछ नहीं है, सिर्फ ब्रांड नेम लिखा हुआ है, Tango T G one one five model number. और अगर इसके फीचर्स हम बॉक्स पे देखें तो Tango wireless earphone version four point two है। इसको आप हेडसेट हैंड्स फ्री की तरह भी यूज़ कर सकते हो। इसका प्ले टाइम या टॉक टाइम चार घंटे का है। और बाकी सब आप फीचर्स देख सकते हो, play pause, previous track, next track. तो आप डबल क्लिक करोगे तो नेक्स्ट ट्रैक आता है, प्ले पॉज बटन पे आप डबल क्लिक करो तो नेक्स्ट ट्रैक आता है। एंड uh, uh, दो वायरलेस डिवाइस को ये कनेक्ट कर सकता है। तो अगर आपके पास दो फ़ोन है, एक एंड्रॉयड फ़ोन है और एक एप्पल फ़ोन है, तो आप दोनों को साथ में कनेक्टेड रख सकते हो। जिस पे भी फ़ोन बज रहा है या जिस पे भी म्यूज़िक चल रहा है वो आपको सुनाई देगा। अगर फ़ोन और म्यूज़िक दोनों साथ में चल रहे हैं तो वो फ़ोन को ऑब्वियसली प्रायोरिटी देगा। और आप जैसा कि देख रहे हो कि आईओएस में इसका बैटरी स्टेटस भी दिखाई देता है। Twenty hours of working time दिखाया है, तो ये म्यूज़िक के लिए है, जबकि टॉक टाइम सिर्फ चार घंटे का है और म्यूज़िक प्ले टाइम बीस घंटे का है एक फुल रिचार्ज के साथ। आईओएस में इसका डिस्प्ले बैटरी लेवल है, स्ट्रीमलाइन डिज़ाइन और टीपीयू मटेरियल, काफ़ी अच्छा मटेरियल है। और ये जो क्योंकि ये छोटा सा डिवाइस है, हम इसका रिव्यू भी अभी कर लेंगे।
तो आप जैसा कि देख सकते हैं, इसका जो बटन है वो आप बटन को दबा के रखेंगे तो ये स्टार्ट हो जाएगा, और अगर थोड़े और टाइम के लिए स्टार्ट रखेंगे तो इसका पेयरिंग मोड शुरू हो जाएगा। तो अभी आप आपके फ़ोन पे जा सकते हैं। मैं मेरा आईफोन यूज़ करूँगा। इस पे शायद ऑलरेडी पेयर कनेक्टेड है, तो आपको उसको फॉरगेट करके हम वापस ऐड कर लेंगे। तो जैसा कि देख रहे हैं आप, यहाँ कनेक्ट हो गया, बट हम इसको फॉरगेट करते हैं और फिर एक बार ऐड कर देंगे। तो आप देख रहे हैं यहाँ अदर डिवाइसेस में TG115 आ गया। तो आप इसको सिलेक्ट करके इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और जैसा आप देख रहे हैं, एक बार कनेक्ट हो जाएगा तो आप ऊपर देख रहे हैं, जब आप मेन स्क्रीन पे जाएंगे तो इसका आपको बैटरी स्टेटस भी दिखाई देगा। तो चलिए इस पे कोई म्यूज़िक प्ले करते हैं, अमेज़ॉन म्यूज़िक पे। चलिए हनुमान चालीसा चल रहा है। तो अभी देख रहे हैं आपको सुनाई नहीं दे रहा है क्योंकि वो आप जैसे कि सुन रहे हैं, आपको हेडफोन की आवाज़ यहाँ तक सुनाई दे रही है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छे हेडफोन्स हैं, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे पीछे मैग्नेट है तो दोनों एक को कनेक्ट हो जाते हैं। तो ये था हमारा अनबॉक्स वीडियो। और अगर आप ये सेंटर बटन को प्रेस करके रखेंगे तो वो ऑफ हो जाता है और रेड स्क्रीन आएगा। और जैसे देखा आपने, जैसे ही ऑफ किया तो म्यूज़िक मेरे फ़ोन पे बजने लगा क्योंकि वो डिस्कनेक्ट हो गया। तो दोस्तों ये था हमारा unbox video Tango wireless TG one one five wireless Bluetooth headphones का। ये इसका प्राइस नाइन फिफ्टी लिखा हुआ था, बट मुझे ये एट फिफ्टी में मिला है। तो एट फिफ्टी के लिए मैं कहूँगा कि ये बहुत ही शानदार हेडफोन्स है और सबको रेकमेंड करूँगा कि वायर्ड हेडफोन के अलग जगह पर वो ये वायरलेस ब्लूटूथ हेडफोन ले। ठीक है दोस्तों, देखने के लिए धन्यवाद। अगले रिव्यू में फिर मिलेंगे।